हेलो दोस्तों, आप सभी को Talent Institute में स्वागत है। तो रेलवे NTPC 2020-21 का एग्जाम स्टार्ट हो गया है। टॉप 100 General Science का महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर मैं आया हूँ। सबसे ज़्यादा बार पूछे जाने वाले प्रश्न है, जितना मैंने लिया है इस में 100 टॉप टॉप 100 General Science का है। एकदम बार बार पूछे जाने वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो सारे आप लोग को इस वीडियो में मिलेगा। आप लोग एकदम हमारे साथ बने रहें। और अभी तक चैनल को, अगर आप लोग को चैनल अगर अच्छा लगता है कि क्वेश्चन अच्छा है तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी हिट करें और लाइक भी करें और शेयर भी करें वीडियो को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, ज़्यादा समय नहीं लेते हुए। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों ये रहा पहला क्वेश्चन आप लोगों को। एनिलिडा ग्रुप में मुख्यतः कौन कौन से जंतु आते हैं? तो एनिलिडा ग्रुप में कौन कौन से जंतु आते हैं? जोक और केंचुआ। ओके, नेक्स्ट है आर्थ्रोपोडा ग्रुप में मुख्यतः कौन कौन से जंतु आते हैं? तिलचट्टा, जू, खटमल एंड मक्खी। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। अब आ गया मोलास्का। मोलास्का ग्रुप के अंतर्गत मुख्य कौन कौन से जंतु या कीट आते हैं? तो इसमें कौन से आते हैं? पाइला, घोंघा। ठीक है ना। इसमें मोलास्का ग्रुप के अंतर्गत मुख्य कौन कौन से जंतु आते हैं? पाइला और घोंघा। इकाइनोडर्मेटा संघ के अंतर्गत मुख्यतः कौन कौन से जंतु आते हैं? तो आप लोग को हंड्रेड क्वेश्चन है। तारा मछली है, ब्रिस्टल स्टार, समुद्री खीरा। यह है इकाइनोडर्मेटा संघ के अंतर्गत मुख्यतः कौन कौन से जंतु आते हैं और ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के पाचन क्रिया कहाँ से प्रारंभ होता है? तो इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा मुख से। मुख से ही मनुष्य के पाचन क्रिया प्रारंभ हो जाती है। चलिए अगला नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं हम लोग। यहाँ पे आगे सिराएं द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित किया जाता है? सिराएं द्वारा कौन सी रक्त प्रवाहित होता है? तो अशुद्ध रक्त होता है। सिरा द्वारा यानी वेन के द्वारा जो भी रक्त जाता है वो कौन से रक्त होती है? अशुद्ध रक्त होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया यहाँ पे कि धमनी द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? धमनी के द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? शुद्ध रक्त। कौन सा? शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? कौन सा विटामिन? बी और सी जो होता है जल में क्या होता है? घुलनशील होता है। सोडियम का कार्य क्या है? यह सोडियम का कार्य क्या होता है? यह रक्त दाब नियंत्रित करने में सहायक करता है। सोडियम का काम क्या होता है कि यह रक्त दाब को नियंत्रित करता है और जल का भी संतुलन बनाए रखता है शरीर में। अब यहाँ पे है पोटेशियम का कार्य क्या है? यह भी पूछ सकता है कि पोटेशियम, सोडियम का पूछ लिया तो पोटेशियम का ही पूछ लेगा। तो पोटेशियम का कार्य क्या होता है? यह हृदय की धड़कन एवं नाड़ी संस्था के कार्यों को संचालित करता है। ये किसको? हृदय धड़कन और नाड़ी के संस्था के कार्यों का करता है, संचालित करता है। ओके, चलिए अगला देखते हैं।
पीयूष या प्यूटरी ग्रंथ किस अन्य ग्रंथि का नाम से जाना जाता है? पीयूष या प्यूटरी जो है किस नाम से जाना जाता है? तो मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है। एनलीडा में उत्सर्जन, नेक्स्ट है, एनलीडा में उत्सर्जन उसके किस उत्सव की अंग द्वारा होता है? तो क्या हो जाएगा? उत्सर्जन यहाँ पे होना चाहिए, थोड़ा सा गलत है। किस उत्सर्जन की अंग द्वारा होता है? तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? नेफ्रिडिया द्वारा। एनलीडा में उत्सर्जन उसके किस अंग के द्वारा होता है? तो नेफ्रिडिया के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब आ गया यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, मूत्र के पीएच मान क्या होता है? तो मूत्र का पीएच मान क्या होता है? सिक्स होता है। कितना होता है? सिक्स होता है। ये क्या होता है? एसिडिक होता है। क्या होता है? एसिडिक होता है। ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन, ग्लूकोज जो है बिना ऑक्सीजन का उपस्थिति में मांसपेशियों में प्रतिक्रिया कर क्या बनाता है? लैक्टिक अम्ल बनाता है। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछता है ये। ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में मांसपेशियों पर में प्रतिक्रिया कर क्या बनाता है? लैक्टिक अम्ल बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन के उपस्थिति में, ये तो उपस्थिति में था ऑक्सीजन के, अब बिना ऑक्सीजन के उपस्थिति में पूछ लिया जाए तो बैक्टीरिया या यीस्ट से प्रतिक्रिया कर क्या बनाता है? तो क्या बनाता है? इथाइल एल्कोहल बनाता है। ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में बैक्टीरिया यीस्ट से प्रतिक्रिया कर बनाता है इथाइल अल्कोहल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है, बहिस्रावी एवं अंतःस्रावी दोनों प्रकार किस ग्रंथि में होता है? बहिस्रावी एवं अंतःस्रावी दोनों प्रकार किस ग्रंथि में होता है? तो इसमें अग्न्याशय में होता है दोनों प्रकार। ओके, चलिए नेक्स्ट है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज की प्रतिक्रिया होती तो होती है तो क्या बनाता है? तो क्या बनाता है? ग्लूकोज की ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज जब प्रतिक्रिया करता है तो बनाता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस और जल का निर्माण होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है इंसुलिन हार्मोन लैंगरहैंस, ये लैंगरहैंस है, ये हैंड्स नहीं है, यहाँ पे थोड़ा सा हैंड्स है। लैंगरहैंस द्वीप के लिए कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है। कौन सा द्वारा? बी कोशिकाओं द्वारा। किसके द्वारा होता है? बी कोशिकाओं के द्वारा होता है। इंसुलिन हार्मोन लैंगरहैंस द्वीप के लिए कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है, बी कोशिकाओं द्वारा ये स्रावित होता है। नेक्स्ट, पौधे के लिए सबसे अच्छा उर्वरक कौन सा है, कौन है? तो यहाँ पे पौधे का सबसे जो उर्वरक होता है कंपोस्ट होता है। ओके, पेट्रोलियम किस प्रकार के चट्टानों में पाया जाता है? तो अवसादी चट्टानों में, अवसादी शैलों में पाया जाता है पेट्रोलियम। गुब्बारों को उड़ाने के लिए, गुब्बारों को उड़ाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस कौन सी होती है? हीलियम गैस। जो गुब्बारे में गैस भरा जाता है वो कौन सा गैस भरा जाता है? हीलियम गैस भरा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट आ गया कि डीडीटी का उपयोग किस रूप में किया जाता है? तो ये है कीटनाशक के रूप में यूज कर, यूज करते हैं। डीडीटी का उपयोग किसके रूप में करते हैं? कीटनाशी के रूप में यूज करते हैं। इथेनॉल के अत्यधिक सेवन से कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो इथेनॉल जो भी लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, सेवन करते हैं, तो उनका यकृत पे क्या करता है? प्रभावित करता है। ठीक है, लीवर पे क्या हो जाएगा? प्रभावित करेगा। चलिए नेक्स्ट, सभी अम्लों में अनिवार्य रूप से पाया जाने वाला पदार्थ क्या है? सभी अम्लों में कौन सा पदार्थ पाया जाता है सबसे ज़्यादा? तो हाइड्रोजन पाया जाता है। नेक्स्ट है, आग लगने तथा फैलने की सबसे कम संभावना किस वस्तु में होता है? तो सूती वस्तु में होता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत हर पेपर में लगभग पूछा जाता है ये। नेक्स्ट है, लोहे का सबसे प्रचुर स्रोत कौन सा है? तो हरी सब्जियां। हरी सब्जियां जो होता है लोहे का सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है उसमें। नेक्स्ट, गैसोलीन, गैसोलीन को किसके साथ मिश्रण कर गैसोहॉल बनाया जाता है? तो इथाइल एल्कोहल के साथ जब मिलाया जाता है गैसोलीन को तो क्या बनाया जाता है? गैसोहॉल बनाया जाता है। ठीक है, तत्कालिक शक्ति के लिए धावकों को कौन सा पदार्थ दिया जाता है? तो ग्लूकोज दिया जाता है। तत्कालिक शक्ति के लिए धावक जो दौड़ते हैं, दौड़ लगाते हैं या मेहनत करते हैं, उनको ग्लूकोज दिया जाता है एनर्जी तुरंत लेने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मानव जाति के लिए ओजोन परत क्यों महत्वपूर्ण है? देखिए मानव जाति के लिए ओजोन परत क्यों महत्वपूर्ण है? क्योंकि पराबैंगनी किरण को क्या करता है? रोकता है, रक्षा आवरण बनाता है। ठीक है, तो इसलिए वो महत्वपूर्ण है। अंतर्ज्वर यानी टाइफाइड के लिए मुख्यतः उपयोग की जाने वाली औषधि कौन सी है? तो क्लोरोमाइसिटीन है। कौन है? क्लोरोमाइसिटीन। यहाँ पे अंतर टाइफाइड अगर होता है तो इसके लिए हम उपयोग की जाने वाला औषधि जो होता है क्लोरोमाइसिटीन कहते हैं उसको। नेक्स्ट है, गैस की लौ की सबसे गर्म हिस्से को क्या कहते हैं? तो ज्योतिहीन कहते हैं। क्या होता है वो? ज्योतिहीन होता है। गैस की लौ की सबसे गर्म हिस्सा को कहते हैं ज्योतिहीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सोने का शुद्ध रूप कितने कैरेट का होता है? तो 24 कैरेट का होता है सोने का शुद्ध रूप। सीनेबार या हिंगुल किसका अयस्क होता है? तो पारा का होता है। सीनेबार और हिंगुल पारा का क्या होता है? अयस्क होता है, ओर्स होते हैं। चलिए, शरीर के शरीर के ताप को नियंत्रण किसके द्वारा होता है? तो हाइपोथैलेमस के द्वारा। शरीर के ताप को जो नियंत्रण करता है कौन करता है? हाइपो हाइपोथैलेमस करता है, जो कि हमारे शरीर में है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट, लाल अस्थि मज्जा में किसका निर्माण होता है? लाल अस्थि मज्जा में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछता है। लाल अस्थि मज्जा में अस्थि, जब ब्लड के बारे में पूछता है तो पूछ ही देता है कि लाल अस्थि मज्जा में किसका निर्माण होता है, तो लाल रक्त कणिकाओं का होता है। कशेरुक दंड में कितने हड्डियां होती हैं? तो तैंतीस होती है। सारे भी क्वेश्चन यहाँ पे महत्वपूर्ण लिया गया है। बीसीजी का पूरा नाम क्या होता है? बेसिलस कॉमेट गौरीन होता है, ग्विरीन। ठीक है, बीसीजी का पूरा नाम पूछे जाएगा तो क्या हो जाएगा? बेसिलस कॉमेट ग्विरीन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। एथलीट एथलीट फूड नामक रोग किससे होता है? कवक के द्वारा होता है। ठीक है, एथलीट फूड नामक रोग जो होता है कवक के द्वारा होता है। दमा नामक रोग किससे होता है? तो कवक द्वारा होता है। फाइलेरिया नामक रोग किसके कारण होता है? क्यूलेकस मच्छर के काटने से होता है फाइलेरिया नामक रोग होता है। क्यूलेकस मच्छर जो होता है वही काटता है तो फाइलेरिया होता है। सूत्र सूत्रकलिका को अन्य नाम से भी जाना जाता है। सूत्र कणिका यहाँ पे होना चाहिए, कलिका यहाँ पे थोड़ा गलती है, कणिका होना चाहिए यहाँ पे। कणिका को अन्य नाम से भी जाना जाता है, तो किससे जानता है? माइटोकॉन्ड्रिया से। किससे जानते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से जानते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है, बट वृक्ष पादपों के किस वर्ग में आता है? तो आवृत बीजी में आता है। किसमें आता है? आवृत बीजी में आता है। पेनिसिलिन किससे किससे बनाया जाता है? तो कवक से बनाया जाता है। पेनिसिलिन किससे बनाया जाता है? कवक से बनाया जाता है। लाइकेन दो जीवधारियों को सहजीवी साहचर्य समझा जाता है, वह दो जीव कौन से हैं? तो शैवाल एवं कवक होता है। ठीक है ना, लाइकेन किससे बनता है? दो जीवधारियों को सहजीवी साहचर्य समझा जाता है, तो शैवाल एवं कवक का होता है। लौंग किससे प्राप्त होता है? यह भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, हर दम पूछता है। पुष्पकली से। किससे होता है? पुष्पकली से होता है। अगला प्रश्न देखते हैं। सभी जीवधारियों में पाया जाने वाला कौन सा यौगिक है जिसमें भरपूर मात्रा में फास्फोरस पाया जाता है? तो ये कौन सा होता है? न्यूक्लिक अम्ल होता है। सभी जीवधारियों में पाया जाने वाला कौन सा यौगिक है जिसमें भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है? फास्फोरस पाया जाता है, तो न्यूक्लिक एसिड होता है। किस वैज्ञानिक को प्रकाश संश्लेषण पर कार्य करने के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था? तो मेलविन केल्विन को दिया गया था। ठीक है ना, प्रकाश संश्लेषण के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था मेलविन केल्विन को। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
किस पदार्थ के संचय से मांसपेशी में थकावट पैदा होती है? तो लैक्टिक अम्ल के। किस पदार्थ के संचय से मांसपेशी में थकावट होती है? लैक्टिक अम्ल के चलते क्या होता है? मांसपेशी में थकावट आ जाती है। भारत में केंद्रीय धान अनुसंधान कहाँ से है? कटक में है। ठीक है, किन रुधिर कोशिकाओं की मदद से रोग को के प्रति प्रतिरोध पैदा होती है? तो लसिकाणु, यानी इसको कहते हैं लिम्फोसाइट। क्या कहेंगे? लिम्फोसाइट। किन रुधिर कोशिकाओं की मदद से रोग को प्रतिरोध पैदा करता है? ओके, तो इसका क्या हो जाएगा? ये ये नहीं होगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। मनुष्य में लाल रुधिर कोशिकाओं के जीवन की अवधि कितनी होती है? तो 120 दिन का होता है। लाल जो ब्लड होता है, रेड सेल होता है, उसका कितना दिन का जीवन होता है? 120 दिन का होता है। सीधा रक्त का, सीधा रक्त को ऑक्सीकरण के लिए फेफड़ों तक किसके द्वारा ले जाया जाता है? तो फुफ्फुस धमनी के द्वारा ले जाया जाता है। और आप लोग पहले ही पढ़ चुके हैं, धमनी के द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित किया जाता है? तो शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। कृत्रिम गुर्दा, कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो अपोहन डायलिसिस के द्वारा ये काम करता है। कृत्रिम गुर्दा किस सिद्धांत पर काम करता है? तो अपोहन डायलिसिस इसको बोलते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जब आंख में धूल चली जाती है तो कौन सा हिस्सा सूज कर गुलाबी हो जाता है? तो कौन सा? नेत्र श्लेष्मला जो होता है, आंख का जो पार्ट होता है जो कि क्या हो जाता है? सूज कर गुलाबी हो जाता है। बच्चों के दूध पीते समय स्तनों में दूध का निष्कासन किसकी मदद से होता है? तो ऑक्सीटोसिन के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? ऑक्सीटोसिन के द्वारा होता है। निषेचन सामान्यतः कहाँ होता है? डिंब वाहिनी नली में होता है। निषेचन कहाँ पे होता है? डिंब वाहिनी नली में होता है। नेक्स्ट देखते हैं। कृत्रिम कृत्रिम वीर्य सेवन के सेचन के उद्देश्य से वृषभ वीर्य को किसमें संचित किया जाता है? तो तरल नाइट्रोजन में इसको क्या किया जाता है? रखा जाता है। किस पादप का पुष्प सबसे बड़ा होता है? तो रेफ्लेसिया का जो होता है सबसे बड़ा पुष्प होता है। असत्य फल मुख्य रूप से कौन सा है? तो नारियल कटहल जो है असत्य फल होते हैं। किस वृक्ष की आयु कैसे, किसी वृक्ष की आयु कैसे पता चलता है? तो वलयों के गिन करके, उसके वलयों को क्या करते हैं? गिन करके हम लोग उसके आयु को पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं।
जल संवर्धन क्या है? बिना मिट्टी के पादप उगाना। जल संवर्धन क्या है? बिना मिट्टी के पादप उगाने को कहते हैं जल संवर्धन। किस वैज्ञानिक को अनुवांशिकी को पिता कहा गया है? ग्रेगर मेंडल को कहा गया है। अनुवांशिकी का पिता कहा जाता है ग्रेगर ग्रेगर मेंडल को। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या कितना होता है? छियालीस होता है और तेईस जोड़ा होता है। पेयर कितने होते हैं? ट्वेंटी थ्री। और इसकी संख्या कुल कितनी होती है गुणसूत्रों की? फोर्टी सिक्स होती है। नेक्स्ट, जो लोग मक्का का जो लोग मक्का को मुख्य अनाज की तरह आहार में लेते हैं उनमें किस विटामिन की कमी की संभावना होती है? विटामिन बी वन की कमी आ जाती है। जो लोग मक्का की रोटी ज़्यादा खाते हैं उनको मक्का अगर ज़्यादा यूज खा लेते हैं तो उनको उनके शरीर में विटामिन बी वन की कमी हो जाती है। नेक्स्ट, बीजों को सबसे अच्छी तरह से सुरक्षित कैसे रखा जा सकता है? तो ठंडी और शुष्क परिस्थिति में। बीजों को सबसे अच्छा तरह से सुरक्षित रखने के लिए क्या करना जाता है? ठंडी और शुष्क परिस्थिति में रखा जाता है। कपास किससे प्राप्त होता है? तो बीजों से प्राप्त होता है। कपास किससे प्राप्त होता है? बीजों से प्राप्त होता है। नेक्स्ट, किस मछली में शल्क नहीं होता? तो कैटफिश में क्या होता है? शल्क नहीं होता है। जितना ही मैंने क्वेश्चन लिया बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, पढ़ लीजिएगा, एकदम रेलवे NTPC आप लोगों को हाथ में मिल रहेगा। ज्यादातर मछलियां जल में क्यों नहीं रुकती है? वाताशय के कारण, स्विम ब्लेडर के कारण क्या करती है? ज्यादातर मछलियां जल में नहीं रुकती है। सर्वप्रथम विषाणु को शुद्ध क्रिस्टलीय रूप में किस वैज्ञानिक ने अलग किया था? डब्ल्यू एम स्टैनले ने। कौन किया था? डब्ल्यू एम स्टैनले ने किया था। सर्वप्रथम विषाणु को शुद्ध क्रिस्टलीय रूप में किस वैज्ञानिक ने अलग किया था? तो डब्ल्यू एम स्टैनले ने। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ग्रेगर मेंडल ने किस पौधे पर शुद्ध और अनुवांशिक के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था? मटर के पौधे पर किया था। किस पे किया था? मटर के पौधे पे ग्रेगर मेंडल ने शुद्ध अनुवांशिकी के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। लिटमस किससे मिलता है? लाइकेन से मिलता है। लिटमस किससे मिलता है? लाइकेन से प्राप्त किया जाता है। मलेरिया के उपचार की दवा किस स्रोत से प्राप्त किया जाता है? तो सिनकोना वृक्ष के छाल से बनाया जाता है। मलेरिया के उपचार की दवा किस स्रोत से पाया जाता है? तो सिनकोना वृक्ष के छाल से। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अफीम जो एक पादप उत्पाद है यह किससे प्राप्त होता है? सूखे लेटेक्स से। किससे पाया जाता है? अफीम जो एक पादप उत्पाद है यह किससे प्राप्त होता है? सूखे लेटेक्स से। ओके, नेक्स्ट, पश्मीना बकरी किस नस्ल से प्राप्त होता है? तो चंगथंगी से। किसे पश्मीना बकरी किस नस्ल से प्राप्त होती है? तो चंगथंगी से। मवेशियों में बांझपन किस रोग के कारण होता है? तो बेंग बेंग, बेंग रोग से क्या होता है? मवेशियों में बांझपन आ जाती है, बेंग रोग उसको बोलते हैं। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अधिक शराब पीने वाले लोग अधिकांश अधिकांश तक अधिकांशतः है इस बीमारी से मरते हैं। किस बीमारी से मरते हैं? सूत्रण रोग से, इसको सिरोसिस बोलते हैं। इस रोग से ज़्यादा लोग शराब जो पीता है सिरोसिस बीमारी से लोग मरते हैं। राइबोसोम किसका कार्य करती है? राइबोसोम किसका कार्य करती है? तो यह प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करती है। राइबोसोम यह प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करती है। मरुस्थल में उगने वाला पौधे क्या कहलाता है? मरुदबीद। क्या कहते हैं? जीरो फाइट कहते हैं इसको, जीरो फाइटा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भोपाल में उन्नीस सौ चौरासी में जो गैस लीक हुई थी वह कौन सी गैस थी? तो मिथाइल आइसोसाइनेट था। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछता है। भोपाल में उन्नीस सौ चौरासी में जो गैस लीक हुई थी वह कौन सी गैस थी? Methyl isocyanate. दालचीनी कहाँ से प्राप्त होता है? तो छोटे से सदाहरित वृक्ष की छाल से। दालचीनी जो हम लोग खाते हैं गरम मसाले में वो कहाँ से पाए जाते हैं? तो छोटे से सदाहरित वृक्ष की छाल से। मसालों की रानी किसे कहा जाता है? तो मसालों की रानी इलायची को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? फ्लोरिकल्चर। इसको क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर। फूलों के जो विज्ञान होता है उसको कहते हैं फ्लोरिकल्चर। पेडोलॉजी, पेडोलॉजी किसका अध्ययन है? भूमि का। पेडोलॉजी किससे है? भूमि का अध्ययन को कहते हैं पेडोलॉजी। दूध से दही के रूप में जमने के कारण क्या होता है? लैक्टोबैसिलस। क्या होता है? लैक्टोबैसिलस होता है, दूध से दही को में कन्वर्ट कर देता है। विषाणु में क्या होता है? तो न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन होता है। कौन कौन सा होता है? विषाणु में क्या होता है? न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन पाया जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। जंतु में होने वाले फुट एंड माउथ रोग किसके कारण से उत्पन्न होता है? विषाणु के कारण। किस शैवालों से आयोडीन प्राप्त होता है? लैमिनेरिया से। किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? लैमिनेरिया से आयोडीन प्राप्त होता है। दाब बढ़ाने पर तरल की क्वथनांक क्या होता है? बढ़ता है। दाब बढ़ाने पर तरल का क्वथनांक बढ़ेगा। मानव रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन करता है लाल रक्त। कौन करता है? लाल रक्त करता है। ओके, मानव रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन कौन करता है? लाल रक्त करता है। अगला प्रश्न देखते हैं। ध्वनि की चाल कितना होता है? 760 मील प्रति घंटा। ध्वनि की चाल कितना होता है? 760 मील प्रति घंटा। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क होता है बॉक्साइट। एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क है बॉक्साइट। प्राकृतिक मोम और लाख प्राप्त किए जाते हैं कीड़ों के, ये मोम होता है, प्राकृतिक मोम और लाख से प्राप्त किए जाते हैं कि कीड़ों के स्राव के रूप में। किसके रूप में पाया जाता है? कीड़ों के स्राव के रूप में होता है। नेक्स्ट, कार के बैटरी में इस्तेमाल किए जाने वाला किया जाता है सल्फ्यूरिक अम्ल। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हमारे शरीर में आधारी उपापचय को नियंत्रित करने वाला हार्मोन निकलता है अबटू ग्रंथि से। कौन से ग्रंथि? अबटू ग्रंथि से। बिजली के बल्ब का फिलामेंट बना होता है टंगस्टन का। किससे बना होता है? टंगस्टन का। नेक्स्ट, मानव नेत्र पर बना प्रतिबिंब होता है वास्तविक एवं उल्टा। मानव नेत्र पर जो प्रतिबिंब बनता है वो होता है वास्तविक एवं उल्टा बनता है। शुद्ध दूध का शुद्धता मापी जाती है लैक्टोमीटर से। दूध की शुद्धता मापी जाती है लैक्टोमीटर से। ध्वनि के शोरगुल का मापन होता है डेसिबल में। ध्वनि का जो शोरगुल मापा जाता है किसमें मापा जाता है? डेसिबल में मापा जाता है। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूँ इसलिए कि हंड्रेड क्वेश्चन है तो टाइम ज़्यादा हो जाएगा, लॉन्ग वीडियो हो जाएगा और आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारा क्वेश्चन बताना जरूरी है। बायोगैस में मुख्यतः मुख्य था मुख्यतः होता है, यहाँ पे मुख्यतः होना चाहिए, मुख्यतः मुख्यतः होता है मीथेन गैस। बायोगैस में मुख्यतः कौन सा होता है? मीथेन गैस होता है। माइक्रोफोन का आविष्कारक है ग्राहम बेल। माइक्रोफोन का आविष्कारक कौन है? ग्राहम बेल है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहीं पे समाप्त हो गया है हंड्रेड क्वेश्चन। आप लोगों को हंड्रेड क्वेश्चन एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है और आप लोग याद कर लीजिए ताकि आप लोगों का पेपर अच्छा से जाए। बेस्ट ऑफ लक आप सभी लोगों को जो रेलवे NTPC का पेपर दे रहे हैं। चलिए इसको आप लोग पढ़िए और याद करिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Okay, thank you so much दोस्तों।